Hello friends, welcome to my YouTube channel. Today our topic is carcinoid, जो कि एक pathology का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो Carcinoid होता क्या है? It is a neuroendocrine tumor. ये एक प्रकार का Neuroendocrine tumor होता है। Their origin from the neuroendocrine cell. Neuroendocrine, देखिए Carcinoid एक Neuroendocrine tumor होता है जिसकी ओरिजिन कहाँ कहाँ से होती है? Neuroendocrine सेल से होती है। अब Neuroendocrine सेल नाम से ही पता चलता है कि Neuroendocrine सेल मतलब दो फंक्शन होगा, या एक तो नर्व फंक्शन, एक दूसरा एंडोक्राइन फंक्शन। ओके, तो यही हमारा यहाँ पे नर्व फंक्शन है plus endocrine function. Endocrine function में रिलीज क्या करेगा? सीरोटोनिन एंड हार्मोन्स। ओके, तो अब देख लेते हैं कि Neuroendocrine सेल्स हमारे बॉडी में होते क्या हैं। जनरली नॉर्मली ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं? नॉर्मली ये हमारे बॉडी में, बॉडी के सभी पार्ट में प्रेजेंट नहीं होते। तो वही देखते हैं, Neuroendocrine cell और नॉर्मली प्रेजेंट इन जीआईटी और लंग्स एंड लंग्स, या तो जीआईटी में प्रेजेंट होगा या फिर लंग्स में प्रेजेंट होगा। Okay, so neuroendocrine tumor commonly occur occur in the GIT and lungs. तो क्या जहां पे Neuroendocrine सेल्स प्रेजेंट होंगे वही तो Neuroendocrine ट्यूमर्स होगा, यानी कि Carcinoid वहीं पे होगा। तो Carcinoid जनरली होता कहाँ है? या तो जीआईटी में होगा या फिर लंग्स में होगा। ओके, नॉर्मल फंक्शन देखिए, function of the neuroendocrine cell in GIT. अब जीआईटी में Neuroendocrine सेल का नॉर्मल फंक्शन होता क्या है? पहला फंक्शन होता है इसका ब्लड फ्लो में हेल्प करता है एंड दूसरा फूड के मूवमेंट में हेल्प करा, हेल्प कराता है। एंड लंग्स में इसका नॉर्मल फंक्शन क्या होता है Neuroendocrine सेल्स का? तो पहला हो गया एयर फ्लो एंड दूसरा ब्लड फ्लो। अगर, अगर Carcinoid जीआईटी में होता है तो इसी दोनों फंक्शन में प्रॉब्लम्स आएंगी, या फिर लंग्स में होगा तो इन्हीं दोनों फंक्शंस में प्रॉब्लम आएंगी। ओके, तो मोस्ट कॉमन साइट होता क्या है? देखिए हमारे पास दो ही ऑप्शन है, या तो जीआईटी में होगा या फिर या तो जीआईटी में होगा या तो लंग्स में होगा। तो इसमें भी मोस्ट कॉमन साइट क्या होता है? जीआईटी होता है। लंग्स और लंग्स और जीआईटी का कंपेयर करें तो सबसे ज्यादा most common site for carcinoid is GIT. GIT में भी most common site for carcinoid अगर अपेंडिक्स और इलियम को कंपेयर करें तो अपेंडिक्स में मीन्स क्या, अपेंडिक्स और इलियम में सबसे ज्यादा Carcinoid होने का चांसेस किस में होता है? तो अपेंडिक्स में। जीआईटी और लंग्स में सबसे ज्यादा Carcinoid अगर इन दोनों को एक साथ कंपेयर करें तो सबसे ज्यादा Carcinoid होने का चांसेस होता है जीआईटी में। ओके फ्रेंड्स, तो इसी तरह अब कंपेयर करते हैं most common site between lungs and appendix और इलियम, मीन्स इलियम या अपेंडिक्स। ओके, इलियम या अपेंडिक्स और लंग्स को अगर कंपेयर करें तो सबसे ज्यादा कॉमन चांसेस किस में होता है? लंग्स में। लंग्स के किस पार्ट में? ब्रोंकस वाले पार्ट में होता है Carcinoid। ओके, क्लिनिकल फीचर्स क्या क्या होते हैं Carcinoid के? क्लिनिकल फीचर्स क्या क्या होते हैं? तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे ज्यादा अफेक्टेड कौन होता है मेल और फीमेल में Carcinoid से? तो सबसे ज्यादा अफेक्टेड होती हैं फीमेल्स। ओके, अगर मेल से कंपेयर करें तो सबसे ज्यादा अफेक्टेड कौन होती हैं? फीमेल्स। वो भी एज ग्रुप क्या होता है? 40 टू 16 इयर्स एज ग्रुप की फीमेल्स ही सबसे ज्यादा अफेक्टेड होती है मेल की अपेक्षा। मेल से अगर कंपेयर करें तो सबसे ज्यादा फीमेल्स अफेक्टेड होंगी, age group 40 to 60 year. Okay friends, अब देखिए इसका क्लिनिकल फीचर्स में क्या क्या होता है। पहले क्लिनिकल फीचर में वही साइन एंड सिम्टम्स कुछ तो आएंगे ना। तो पहला हमारा होता है पॉइंट देखेंगे, patient will be यूजुअली एसिम्टोमेटिक, देखिएगा यहाँ पे patient will be usually asymptomatic. Starting में पेशेंट क्या होता है, एसिम्टोमेटिक होता है, मीन्स कोई भी सिम्टम्स नहीं आता है इस डिजीज का स्टार्टिंग फेज में। Okay, in later stage of the carcinoid they will having symptoms, जबकि बाद में, बाद के स्टेज में, या कि लास्ट स्टेज बोलिए या फिर बाद की स्टेज में बोलिए, लेटर स्टेज में क्या होता है, Carcinoid के सिम्टम्स आना स्टार्ट हो जाते हैं। ओके, फर्स्ट पॉइंट क्या है, स्टार्टिंग फेज में, स्टार्टिंग स्टेज में एसिम्टोमेटिक होता है, in later stage, later stage में क्या होता है, सिम्टम आना स्टार्ट होते हैं। दूसरा एक है हमारा यहाँ पे एक टर्म मिलेगा आपको Carcinoid वाले टॉपिक में, Carcinoid सिंड्रोम, जो कि रेयर होता है, रेयर पेशेंट में पाया जाता है Carcinoid सिंड्रोम। रेयर, सब सारे Carcinoid के सारे पेशेंट में Carcinoid सिंड्रोम नहीं देखने को मिलता, किसी किसी पेशेंट में मिलता है। अब देखिए यहाँ पे वर्ड सिंड्रोम है, तो सिंड्रोम मीन्स होता क्या है, कलेक्शन ऑफ सिम्टम्स, ये बात याद रखिएगा, बहुत जगह आपको सिंड्रोम वर्ड मिलेगा। तो सिंड्रोम मीन्स होता क्या है, collection of the symptoms which arises due to the metastasis or spread of the carcinoid to the liver or other organ, other organ because of their release serotonin. अब देखिए क्या होता है, अभी हमने क्या पढ़ा, <clears throat> Carcinoid syndrome, carcinoid syndrome syndrome है तो कलेक्शन ऑफ सिम्टम, मतलब बहुत सारे सिम्टम्स का कलेक्शन होगा यहाँ पे। और Carcinoid है तो Carcinoid मतलब क्या, मेटास्टेटिस या स्प्रेड ऑफ द Carcinoid, या तो जो Carcinoid tumor हुआ है, ऐसा बोल सकते हैं कि जो Neuroendocrine tumor जो है उसमें जब मेटास्टेटिस स्टार्ट हो जाएगा, मेटास्टेटिस याद रखिएगा लास्ट फेज में होता है ट्यूमर, जब आप पढ़ेंगे तो उसमें आपको मेटास्टेटिस वर्ड मिलेगा, वो लास्ट फेज में होता है। अब यदि मेटास्टेटिस स्टार्ट हो जाता है या फिर स्प्रेड होगा, स्प्रेड मतलब क्या, फैलेगा, जो ट्यूमर सेल्स हैं वो तो बॉडी में फैलेंगे ना ब्लड के थ्रू, तो जब फैलेगा spread of the carcinoid to the liver और अदर ऑर्गन, जब क्या होगा, मेटास्टेटिस होगा, किसमें, Neuroendocrine सेल्स में जब मेटास्टेटिस होगा या फिर उसका स्प्रेड होगा, उस Carcinoid का स्प्रेड होगा कहाँ कहाँ, लीवर में या फिर other organ of the body में, तो उस, उस टाइम जो सिंड्रोम आएगा उसे क्या बोलेंगे, Carcinoid सिंड्रोम। ठीक है, अब ये आखिर में ये स्प्रेड कैसे होता है, ड्यू टू, अभी हमने पढ़ा Neuroendocrine सेल होता है ना, तो न्यूरो अभी इंडोक्राइन फंक्शन में पढ़े ना कि सीरोटोनिन सिक्रेट होगा। अब यही सीरोटोनिन क्या करता है, स्प्रेड में मस-, मदद करता है। देखिए because of their release of serotonin, यही जो सीरोटोनिन है वो क्या करेगा, Carcinoid को स्प्रेड करेगा अदर ऑर्गन में, लीवर में या फिर other part of the body में, लीवर, लंग्स, कुछ भी हो सकता है। ओके, तो Carcinoid सिंड्रोम हम पढ़ गए।
समझ गए? Collection of the symptoms which arise due to the metastasis और spread of the carcinoid to the liver और अदर ऑर्गन। Carcinoid सिंड्रोम होता क्या? ये कलेक्शन ऑफ द सिंड्रोम्स होता है। वो क्यों होता है ये? आखिर में Carcinoid सिंड्रोम आता कहाँ से है? जब मेटास्टेटिस और स्प्रेड ऑफ द Carcinoid, जब Carcinoid का मेटास्टेटिस होता है या फिर फैलना, ब्लड के थ्रू फैलता है या फिर किसी भी थ्रू स्प्रेड, स्पीड दिया है ना कि हिमेटोजिनस स्पीड दिया, हिमेटोजिनस स्पीड देता तो हम बोलते हैं कि ब्लड के थ्रू फैला। ये मेटास्टेटिस हो रहा है या फिर स्प्रेड हो रहा है किसी भी चैनल्स के थ्रू अगर फैल रहा है हमारे बॉडी में, कहाँ कहाँ, लीवर में या फिर other organ of the body, तो यही क्या कहलाता है? Carcinoid सिंड्रोम। अब, अब ये, ये भी हो सकता है because, because अब ये क्वेश्चन तो आएगा ना माइंड में कि हाँ ये स्प्रेड क्यों हुआ, आखिर में होगा क्यों स्प्रेड, ये सिंड्रोम्स आएँगे क्यों? क्योंकि जब हमारे Neuroendocrine सेल में जब इंडोक्राइन वाला फंक्शन में सीरोटोनिन सिक्रीट होगा उस ट्यूमर से, तो वही सीरोटोनिन Carcinoid को पूरे बॉडी में स्प्रेड करा देगा ब्लड के थ्रू। ओके, अब सेकेंड पॉइंट देख लेते हैं, they are they are having associated with the genetic condition. अब देखिए ये क्या है, हमारा जो Carcinoid है वो जेनेटिक कंडीशन से भी एसोसिएटेड होता है। जनरली सारे ट्यूमर्स हमारे बॉडी के जेनेटिक, जेनेटिक एसोसिएशन उसमें होता है। ओके, तो पहला क्या होगा, जेनेटिक कौन कौन सा कंडीशन, ये तीन कंडीशन यहाँ पे है। Multiple endocrine neoplasia first, multiple endocrine neoplasia, इसी को बोलते हैं MEN first. Okay, M E N MEN first, multiple endocrine neoplasia first, जो कि हमें नियोप्लेजिया वाले चैप्टर में हम आगे इसका लेक्चर बनाएँगे तो उस पर समझा देंगे। ओके, नियोप्लेजिया वाले चैप्टर में होगा। ओके, सेकेंड हमारा क्या है, न्यूरोफाइब neurofibromatosis, mitosis. Okay, neurofibromatosis first, ये भी एक जेनेटिक कंडीशन है। और तीसरा क्या है, देखिए तीसरा हमारा हो गया ट्यूबरस स्क्लेरोसिस, ये भी एक जेनेटिक कंडीशन है जो जीन के वजह से होता है, ट्यूबरोस्क्लेरोसिस। ओके, इन तीनों टॉपिक को हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो ये हमारा हो गया क्लिनिकल फीचर। अभी क्लिनिकल फीचर्स अभी हम लोग इसका ऑर्गन वाइज ऑर्गन देखेंगे कि किस ऑर्गन को इफेक्ट करेगा तो क्या क्या क्लिनिकल फीचर्स आएँगे, तो उसका भी हम लोग आगे देख लेते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे देखिए एक, एक पॉइंट है, presentation of this patient will be depend on which system और ऑर्गन will affected. अब देखिए अभी हमने बोला ना कि जो इसका सिम्टम्स होगा, क्लिनिकल फीचर्स होगा, वो ऑर्गन पे डिपेंड करेगा कि पेशेंट का कौन सा ऑर्गन इफेक्टेड है या फिर कौन सा सिस्टम इफेक्टेड है Carcinoid से। ओके, तो जैसे कि एग्जांपल हम देख ला, when they are involve appendix, अगर Carcinoid अपेंडिक्स में हुआ है तो क्या क्या सिम्टम्स होगा, तो यहाँ पे है एसिम्टोमेटिक। ओके, जब अपेंडिक्स में अगर Carcinoid होगा तो वो स्टार्टिंग में क्या होगा, एसिम्टोमेटिक होगा, मतलब कोई सिम्टम्स नहीं देखने को मिलेगा। दूसरा पॉइंट क्या है, other area of the GIT like stomach और स्मॉल इंटेस्टाइन, अपेंडिक्स को छोड़ के अगर जीआईटी के किसी भी अदर पार्ट में, जैसे कि स्टमक हो गया फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, हम्म, क्या चीज, अगर Carcinoid अपेंडिक्स में होता है तो एसिम्टोमेटिक होगा। अगर जीआईटी के अदर पार्ट लाइक स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है तो क्या क्या देखने को मिलेगा, abdominal pain, abdominal pain, diarrhoea या फिर कॉन्स्टिपेशन। देखिए एब्डोमिनल पेन तो रहेगा, डायरिया भी होगा और कॉन्स्टिपेशन, डायरिया फिर कॉन्स्टिपेशन, इन दोनों में से कोई सिम्टम, या फिर अल्टरनेट हो सकता है, पहले डायरिया फिर कॉन्स्टिपेशन, या फिर पहले कॉन्स्टिपेशन फिर डायरिया। ओके, तो ये हमारा सिम्टम्स हो गया। अब इस सिम्टम्स को और हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे आगे। अब देखिए, अगर रीनल इन्वॉल्वमेंट, सॉरी, अगर रेक्टल इन्वॉल्वमेंट होता है, रेक्टल इन्वॉल्वमेंट मीन्स रेक्टम में अगर carcinoid हो जाता है, रेक्टल carcinoid होता है, तो उसमें क्या देखने को मिलेगा, क्या सिम्टम्स? रेक्टल ब्लीडिंग होगा, रेक्टल ब्लीडिंग ड्यूरिंग स्टूल, अगर आप स्टूल करते हैं तो उस टाइम रेक्टल ब्लीडिंग होगा। Okay, when involvement in the lungs, अगर लंग्स में इन्वॉल्वमेंट हो जाता है तो क्या क्या सिम्टम मिलेगा? तो मोस्ट कॉमन प्रेजेंटेशन, सिम्टम तो वैसे लंग्स में इन्वॉल्वमेंट होगा तो बहुत सारे सिम्टम्स मिलेंगे, बस उसके मोस्ट कॉमन प्रेजेंटेशन क्या होंगे जिसके द्वारा हम ये पता कर सकेंगे ये carcinoid है या नहीं। तो उसका मोस्ट कॉमन प्रेजेंटेशन है कि हिमोप्टोसिस होगा। हिमोप्टोसिस मीन्स क्या, जो स्पूटम आता है उसके साथ ब्लड आएगा। दूसरा हो गया वीजिंग, वीजिंग तो सब समझ रहे हैं आप लोग, वीजिंग। और तीसरा हो गया ब्रीथलेसनेस होगा, मीन्स सांस लेने में बहुत ही प्रॉब्लम्स होगी। Okay, flushing of the skin, skin flushing हो जाएगा। जनरली फेस का जो स्किन है ना फ्लशिंग हो जाएगा, मीन्स बहुत फ्लश्ड हो जाएगा फेस का स्किन। क्यों? क्योंकि ब्रीथलेस का जब प्रॉब्लम आता है तो फ्लशिंग, ब्रीथलेस का फ्लशिंग आया कहाँ से? ब्रीथलेस से आया। ओके, ये था हमारा लंग में। अगर लंग में carcinoid का इन्वॉल्वमेंट होगा तो क्या क्या होगा? हिमोप्टोसिस होगा, वीजिंग होगा एंड ब्रीथलेसनेस होगा और फ्लशिंग ऑफ द फेस होगा। थर्ड पॉइंट क्या है? Carcinoid crisis. अब देखिए एक टर्म्स मिलता है, एक टर्म्स मिलेगा आपको carcinoid में, carcinoid क्राइसिस क्या होता है? ये एक सिम्टम है, टर्म नहीं है, इसको सिम्टम्स बोल सकते हैं। Carcinoid क्राइसिस क्या होता है? कलेक्शन होता है एक प्रकार का। Carcinoid crisis in the serious condition, in the sorry in the serious condition, serious condition में ये आपको मिलेगा carcinoid क्राइसिस। जब आपका carcinoid बहुत ही लास्ट स्टेज में चलेगा, समझ लीजिए फाइनल लास्ट स्टेज में चल रहा है, तो उस समय ये सिम्टम हमको देखने को मिलता है carcinoid क्राइसिस। इसमें होता क्या है? सीरियस कंडीशन में होता है। पहला क्या होगा? इंक्रीज ब्रीथलेसनेस, सांस लेने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। ओके, सांस लेना उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, सेकंड पॉइंट क्या है? दूसरा फ्लशिंग हो जाएगा, फ्लशिंग, फ्लशिंग इंक्रीज होगा, फेस का, बॉडी का, स्किन का, सब जगह फ्लशिंग स्टार्ट हो जाएगा। एंड क्या होगा? डिक्रीज ब्लड प्रेशर। और थर्ड पॉइंट में डिक्रीज ब्लड प्रेशर। तो इसी को क्या बोलेंगे? Carcinoid क्राइसिस। अगर आपसे पूछता है कोई carcinoid क्राइसिस होता क्या है, तो increase breathlessness plus flushing plus decrease blood pressure is called carcinoid crisis. Okay, अब हम देखिए लैब डायग्नोसिस कैसे करेंगे। आखिर में तो ये तो सिम्टम्स हमें मिल गया, सिम्टम्स के अकॉर्डिंग हाँ कुछ परसेंट क्लियर हो जाएगा हाँ शायद इनको carcinoid है, बट क्लियर तो करना पड़ेगा ना हंड्रेड परसेंट हाँ carcinoid है कि नहीं है। तो इसके लिए हम लोग लैब डायग्नोसिस करते हैं। तो लैब डायग्नोसिस पहले करेंगे ब्लड एनालिसिस। ब्लड एनालिसिस में क्या देखेंगे, देखिए carcinoid जनरली टू टाइप्स का मिलेगा आपको, टिपिकल एंड एटिपिकल। जब ब्लड एनालिसिस कराएँगे तो आपको टिपिकल एंड एटिपिकल carcinoid मिलेगा। तो पहला देख लेते हैं, ब्लड एनालिसिस कराएँगे तो हमको मिलेगा टिपिकल carcinoid. टिप अगर देखिए टिपिकल carcinoid में क्या क्या चीज, अगर अगर क्रोमोग्रे chromogranin chromogranin A and serotonin का लेवल अगर अधिक होता है, इंक्रीज कर जाता है ब्लड में, तो उसे क्या बोलेंगे? टिपिकल Carcinoid बोलेंगे। ओके फ्रेंड्स, इन टिपिकल Carcinoid में क्या होता है? क्रोमोग्रेनिन ए एंड सीरोटोनिन का लेवल इंक्रीज कर जाता है। और ए टिपिकल Carcinoid में क्या होता है? क्रोमोग्रो क्रोमोग्रेनिन ए एंड सीरोटोनिन का लेवल क्या होता है? नॉर्मल होता है। तो फिर कैसे पता? फिर तो ब्लड एनालिसिस से हम सिर्फ एक चीज पता कर सकते हैं, one type of the carcinoid क्या है वो? ए सॉरी टिपिकल Carcinoid को ही सिर्फ ब्लड एनालिसिस से कौन सा Carcinoid पता कर सकते हैं? टिपिकल, क्योंकि यहाँ तो ये नॉर्मल है तो फिर पता नहीं चलेगा ए टिपिकल है कि नहीं है। बट अगर ब्लड एनालिसिस में chromo chromogranin A and serotonin increase मिलता है तो वो क्या है? टिपिकल Carcinoid है। अब हो गया ए टिपिकल में क्रोमोग्रेनिन ए एंड सीरोटोनिन दोनों नॉर्मल रहेगा तो ए टिपिकल होगा। तो फिर ए टिपिकल को डिटरमाइन कैसे करें? तो ए टिपिकल को हम लोग फिर इसके लिए क्या करते हैं? यूरिन एनालिसिस कराते हैं। अगर ब्लड में इसका लेवल नॉर्मल मिल गया तो फिर तो हमें पता नहीं चलेगा Carcinoid है या नहीं है। तो उसके साथ साथ क्या कराते हैं? यूरिन एनालिसिस। यूरिन एनालिसिस में कराएँगे तो क्या होगा? इन टिपिकल Carcinoid में क्या होता है? Five H I H I A A, ये प्रकार क्या होता है? एसिटिक एसिड होता है। जैसे five hydroxyl indole indole acetic acid का लेवल जो है ब्लड में इंक्रीज हो जाता है। Five hydroxyl hydroxy indole acetic acid का लेवल इंक्रीज हो जाएगा किसमें? ए किसमें? टिपिकल Carcinoid में। ओके फ्रेंड्स, और ए टिपिकल Carcinoid में क्या होगा? ए टिपिकल Carcinoid में five five hydroxy indole indole acetic acid का लेवल क्या होता है? नॉर्मल रहता है। ठीक है फ्रेंड्स, ए टिपिकल में five H I A A का लेवल नॉर्मल रहता है, बट इसमें क्या क्या बढ़ जाता है? सीरोटोनिन का लेवल इंक्रीज कर जाएगा and five five hydroxyl tryptophan का लेवल। अब देखिए, जब यूरिन एनालिसिस कराएँगे, ब्लड एनालिसिस में सिर्फ हमें क्या पता चला? ब्लड एनालिसिस में बस हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं टिपिकल Carcinoid को। यूरिन एनालिसिस के द्वारा हम लोग टिपिकल एंड एटिपिकल दोनों को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर हमारे बॉडी में five hydroxyl indole acetic acid का लेवल इंक्रीज कर जाता है, यूरिन एनालिसिस जब कराएँगे तो, तो वो क्या होगा? टिपिकल Carcinoid होगा। अगर फाइव हाइड्रोक्सिल इंडोल एसिटिक का लेवल नॉर्मल रहता है, लेकिन उसके साथ सीरोटोनिन और फाइव हाइड्रोक्सिल ट्रिप्टोफेन का लेवल अगर इंक्रीज कर जाता है तो उसे बोलेंगे ए टिपिकल Carcinoid. तो ए टिपिकल Carcinoid का आइडेंटिफाई करने के लिए लैब में लैब डायग्नोसिस करने के लिए बस एक ही प्रोसेस हमारे पास है, क्या? यूरिन एनालिसिस करने के लिए। और टिपिकल के लिए तो हम लोग ब्लड एनालिसिस कर लेंगे तो भी हमें पता चल जाएगा, यूरिन एनालिसिस कर लेंगे तो भी पता चल जाएगा। ओके, तो ये हमारा था ब्लड लैब डायग्नोसिस करिए, ब्लड एनालिसिस और यूरिन एनालिसिस में करते हैं। ओके, अब देखिए एक पॉइंट है हमारे यहाँ पे, a carcinoid syndrome is associated, sorry, a carcinoid syndrome is associated with pellagra due to the niacin deficiency. देखिए जो हमारा Carcinoid सिंड्रोम होता है वो पेलेग्रा से एसोसिएट करता है, एसोसिएट करता है क्यों? क्योंकि due to the niacin deficiency, niacin deficiency के वजह से पेलेग्रा में होता क्या है, नियासिन। देखिए पेलेग्रा जो डिजीज होता है, अभी हमने उस पर लेक्चर नहीं बनाया, लेकिन आपने पढ़ा होगा कि जो पेलेग्रा डिजीज होता है उसमें नियासिन की डिफिशियंसी होती है, और Carcinoid सिंड्रोम में भी नियासिन की डिफिशियंसी हो जाती है, दोनों एक दूसरे से एसोसिएटेड हो गए। अब देखेंगे कैसे, जो हमारा ट्रिप्टोफेन होता है, देखिए जब Carcinoid होगा तो जो हमारा ट्रिप्टोफेन होता है एमिनो एसिड, उसका ब्रेकडाउन होता है, ठीक। जब ब्रेकडाउन होता है तो नियोसिन, नियासिन का लेवल, क्योंकि ट्रिप्टोफेन में नियासिन होता है, नियासिन का लेवल डिक्रीज, बहुत ही ज़्यादा डिक्रीज कर जाता है। जब ट्रिप्टोफेन का ब्रेकडाउन होता है तो नियासिन का लेवल डिक्रीज कर जाता है, जो कि जिसकी वजह से पेलेग्रा हो जाता है। पेलेग्रा का एक मीन्स क्या बोल सकते हैं कि Carcinoid पेलेग्रा से एसोसिएटेड है। क्यों? क्योंकि पेलेग्रा में भी नियासिन का लेवल डिक्रीज करता है और किसमें, Carcinoid में भी नियासिन का लेवल डिक्रीज करता है। ओके, और क्या होता है, देखिए ब्रेकडाउन होगा तो नियासिन निकलेगा और सीरोटोनिन निकलेगा, सीरोटोनिन का लेवल इंक्रीज करेगा तो ट्रिप्टोफैन जब ब्रेकडाउन होता है तो नियासिन का लेवल इंक्रीज करता है, डिक्रीज करता है, और ट्रिप्टोफेन, सॉरी, ट्रिप्टोफेन जब ब्रेकडाउन, ट्रिप्टोफेन का जब ब्रेकडाउन होता है तो नियासिन का लेवल डिक्रीज करता है और सीरोटोनिन का लेवल इंक्रीज करता है, जिसके वजह से टिपिकल Carcinoid के सिम्टम्स हमें मिलते हैं। ओके, टिपिकल Carcinoid में था ना कि सीरोटोनिन का लेवल इंक्रीज कर जाता है, ब्लड एनालिसिस करेंगे तो ठीक है। यहाँ से हमारा सीरोटोनिन का लेवल ब्लड में बढ़ता है, कहाँ से? Carcinoid होता है तो ट्रिप्टोफेन का ब्रेकडाउन होता है, जिससे सीरोटोनिन का लेवल इंक्रीज कर जाता है। ओके फ्रेंड्स, अब देखिए इसका जब ग्रास सेक्शन लेंगे, Carcinoid जो सेल है, मान लीजिए Carcinoid जहाँ पे हुआ, Carcinoid tumor हुआ, इसका जब ग्रास सेक्शन आप करेंगे, हम्म, तो क्या इसमें मिलेगा हमें, cut section of the carcinoid is brown in colour due to the lipofuscin. Okay, तो जो ये सब जो क्वेश्चन है ना, हमने जो लिखा ग्रास में, यही, यही क्यों क्वेश्चन लिखे, क्योंकि ये सब क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, एमसीक्यू में भी ये सब क्वेश्चन पूछता है। ओके, तो जब कट सेक्शन आप Carcinoid का कट सेक्शन लेंगे तो वो किस कलर का दिखेगा, ब्राउन कलर का दिखता है। क्यों ब्राउन कलर का दिखता है? क्योंकि लिपोफ्यूसिन के वजह से, लिपोफ्यूसिन के वजह से Carcinoid सेल का जो कट सेक्शन होता है वो किस कलर का हो जाता है, ब्राउन कलर का। ओके फ्रेंड्स, अब देखिए माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन करेंगे। माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन भी करते हैं ना हम लोग, बायोप्सी वगैरह में क्या होता है, यही सब तो होता है, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन कराते हैं।
तो जब माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन कराएँगे हम लोग Carcinoid tumor का, हम्म, तो लाइट माइक्रोस्कोपिक से अब कराएँगे तो क्या होगा, in any endocrine tumour, new sorry in any neuroendocrine tumour, fine step, जब देखिए किसी भी Neuroendocrine tumor यानी कि carcinoid, for example carcinoid, carcinoid का अगर माइक्रोस्कोपिक करते हैं, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन करते हैं तो क्या देखने को मिलता है, fine stippling, fine stippling of the chromatin, chromatin का फाइन स्टिपलिंग मिलेगा, छोटा छोटा स्टिपलिंग, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, साल्ट एंड पेपर क्रोमेटिन, जिसका कॉमन नाम दिया गया है साल्ट एंड पेपर क्रोमेटिन। तो क्वेश्चन ऐसा भी पूछ सकता है कि salt and pepper, salt and pepper chromatin, salt and pepper chromatin कहाँ देखने को मिलता है, किस डिजीज में देखने को मिलता है ऐसा अपीयरेंस, तो क्या किसमें देखने को मिलता है, Neuroendocrine ट्यूमर्स में। देखिए इसको फाइन स्टिपलिंग बोलते हैं, जैसे कि हमारा जो क्रोमेटिन है उसके छोटे छोटे डॉट डॉट कलर का देखने को मिलेगा माइक्रोस्कोप में, तो उसी को बोलेंगे fine stippling of the chromatin. दूसरा पॉइंट क्या मिलेगा जब एग्जामिनेशन करेंगे, cytoplasm will, cytoplasm will be granular eosinophilic cyto, eosinophilic cytoplasm. तो उसके साइटोप्लाज्म में क्या देखने को मिलेगा, ग्रेन्युलर होगा, पहले तो ग्रेन्यूल्स देखने को मिलेंगे उसके साइटोप्लाज्म में, ग्रेन्यूल्स देखने को मिलेंगे, और वो क्या होगा, इस्नोफिलिक इन नेचर होगा, नेचर में क्या होगा, इस्नोफिलिक इन नेचर होगा। ओके फ्रेंड्स, तो ये था हमारा माइक्रोस्कोपिक स्टडी। अब देख लेते हैं हम लोग symptom caused by the tumour. इस जो इंडो, जो हमारा Neuroendocrine tumor होगा या फिर Carcinoid होगा, उसके द्वारा कौन-कौन से सिम्टम्स होंगे। अभी तो हमने सिम्टम्स तो पढ़ा ना इसके पहले, इंटेस्टाइन में, लंग्स में, अपेंडिक्स में, जनरली यही तीन जगह तो हम लोग देखें, यहीं, यहीं पे होगा, ठीक है। तो इंटेस्टाइन में होगा, लंग्स में होगा, तो क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। तो <clears throat> पहला हमारा हो गया इंटेस्टाइन Carcinoid. अगर इंटेस्टाइनल Carcinoid होता है तो क्या-क्या साइन एंड सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। तो इंटेस्टाइनल Carcinoid में क्या होगा, एब्डोमिनल पेन होगा, ओके, डायरिया होगा एंड रेक्टल ब्लीडिंग होगा। रेक्टल ब्लीडिंग, अगर रेक्टल Carcinoid हो जाता है तो रेक्टल ब्लीडिंग देखने को मिलता है। इसके पहले हमने पढ़ा था ना रेक्टल Carcinoid में, रेक्टल Carcinoid, ओके फ्रेंड्स। और डायरिया प्लस कॉन्स्टिपेशन भी था, कॉन्स्टिपेशन भी होता है, ठीक, अल्टरनेट भी हो सकता है, ओके। तो एब्डोमिनल पेन, इंटेस्टाइनल Carcinoid में क्या-क्या देखने को मिलेगा साइन एंड सिम्टम में, abdominal pain, diarrhoea and rectal bleeding, okay. अगर लंग्स में इन्वॉल्वमेंट होता है Carcinoid का तो क्या-क्या सिम्टम होता है, कफ, कफ निकलेगा जो कि क्या होगा, हिमोप्टोसिस होगा, blood with cough, cough with blood, sorry स्पूटम विथ ब्लड, स्पूटम के साथ ब्लड आएगा, हिमोप्टोसिस होगा, वीजिंग होगा, वीजिंग होगा और ब्रीथलेसनेस। ओके फ्रेंड्स, ब्रीथलेसनेस भी एक पॉइंट है इसमें, लंग्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तीसरा, अगर अपेंडिक्स में इन्वॉल्वमेंट होता है Carcinoid का तो क्या मिलता है? एसिम्टोमेटिक है, अपेंडिक्स में कोई सिम्टम्स आपको नहीं मिलेगा, आपके पास बस एक ही ऑप्शन है, ब्लड एनालिसिस कराइए, यूरिन एनालिसिस कराइए, तो टिपिकल और एटिपिकल आपको मिल जाएगा। ओके, टिपिकल में क्या होगा, सीरोटोनिन का लेवल इंक्रीज होगा, क्रोमेट क्रोमेटियन का क्या पढ़ते, क्रोमोग्रेनिन का, क्रोमोग्रेनिन ए का लेवल इंक्रीज होगा और सीरोटोनिन का लेवल इंक्रीज करता है तो आपका टिपिकल हो गया। अगर एटिपिकल, अगर आपका सीरोटोनिन और फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टोफेन का लेवल अगर यूरिन में इंक्रीज मिलता है तो हो गया आपका एटिपिकल Carcinoid. ओके फ्रेंड्स, अब हम देख लेते हैं sign and symptom caused by the hormone serotonin. अब देखिए, जब Neuroendocrine सेल्स का जो Neuroendocrine फंक्शन होता है उसमें हार्मोन सिक्रीट, सीरोटोनिन सिक्रीट करता है। सीरोटोनिन का साइन एंड सिम्टम, सीरोटोनिन की वजह से क्या क्या साइन एंड सिम्टम आते हैं Carcinoid में, तो जितने अभी हमने देखा कि क्या इंटेस्टाइनल Carcinoid होता है, डायरिया होता है, ये डायरिया किसके वजह से होता है, सीरोटोनिन की वजह से। एब्डोमिनल पेन भी सीरोटोनिन की वजह से होता है। Flushing of the skin in the neck, जो नेक का स्किन होता है ना, जनरली नेक एंड फेस का, फेस एरिया का जो स्किन होता है उसमें फ्लशिंग हो जाता है, किसके वजह से, सीरोटोनिन के ही वजह से। बस हार्ट रेट हार्ट रेट इंक्रीज कर जाता है सीरोटोनिन की वजह से। एंड ब्रीथलेसनेस, अभी हमने लंग्स लंग्स Carcinoid में पढ़ा ना कि ब्रीथलेसनेस बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज कर जाता है, तो क्या होगा ये सब, ये देखिए Neuroendocrine में हार्मोन सिक्रीट करेगा एंड सीरोटोनिन सिक्रीट करेगा। जो सीरोटोनिन्स होते हैं इंडोक्राइन ग्लैंड में, जो सीरोटोनिन सिक्रीट होगा Carcinoid के सेल से जो सीरोटोनिन सिक्रीट होगा।